Positive atheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। हिंदी के प्रमुख कवि M.P. Kamal जी से लिखी हुई भारत के वीर सपूत लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक की जीवन गाथा को आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ। पुणे में प्लेग फैल गया। सरकार विवश थी। प्लेग की कोई ऐसी दवा सरकार के पास नहीं थी जिससे इस महामारी से जनता को मुक्ति दिलाई जा सके। मुंबई से लेकर पुणे तक यह भीषण रोग फैल गया। एक साथ इतने लोग मरे कि उनके शवों को ठिकाने लगाने के लिए शमशान घाटें और कब्रिस्तानों में कतारें लग गई। लोग घर छोड़कर भागने लगे। गांव के गांव, शहर के शहर खाली हो गए। अपनी आदत के अनुसार इस बार भी सरकार देर से ही चेती। कई महीने बाद सरकार ने यह माना कि प्लेग फैल चुका है और युद्ध स्तर पर प्लेग निरोधी उपाय करने का ढोंग करने लगी। 4 फरवरी अठारह सौ सत्तानबे में महामारी अधिनियम पारित हुआ। इस अधिनियम के तहत अधिकारियों को असीमित अधिकार दे दिए गए। लोगों के घर खाली करवाने, प्लेग पीड़ितों को अस्पताल भिजवाने तथा किसी भी घर की अचानक तलाशी लेने का अधिकार पुलिस को मिल गया था। बिना किसी पूर्व सूचना के पुलिस किसी भी घर में घुस जाती थी और बीमारी को अस्पताल ले जाती थी तथा उसके परिवार वालों को बीमारी से अलग सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा देती थी। परिवारजनों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने की आड़ में पुलिस के जवान युवा स्त्रियों के साथ मनमानी करने लगे। गोरे सिपाही बूट पहने पूजा स्थलों में घुस जाते थे और घर को कीटाणु मुक्त करने की आड़ लेकर घर का सारा सामान इकट्ठा कर उसमें आग लगा देते थे। शुरू में तो तिलक सरकार का सहयोग करते रहे, परंतु जब उनके कानों में स्त्रियों के साथ दुर्व्यवहार की शिकायतें आने लगी तो वह बिगड़ गए। उन्होंने तलाश पार्टियों के साथ अपने कार्यकर्ता लगा दिए। प्लेग कमेटी का अध्यक्ष मिस्टर रेंड बहुत खूंखार ऑफिसर था। वह भारत की जनता पर अत्याचार करने में आनंद का अनुभव करता था। उसके आदेश से बड़ी घिनौनी वारदातें होने लगी। स्त्रियों को सड़क पर खड़ा कर निर्वस्त्र करने और उनके साथ बलात्कार करने की घटनाएं भी हुई।
तो तिलक भैकला गए। तिलक ने ब्रिटिश सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि ब्रिटेन की महारानी, भारत मंत्री और उनकी परिषद के लिए यह उचित ना था जो उन्होंने भारत की जनता पर अकारण ही अत्याचार करने के आदेश दे दिए। मुंबई सरकार ने रेन जैसे संदिग्ध, बदमिजाज, सनकी और अत्याचारी अफसर को जनता पर जुल्म करने के लिए खुला छोड़ दिया। सरकार के साथ साथ मुंबई के अधिकारी भी इसके लिए पूरी तरह उत्तरदायी है। इस तरह तिलक ने अपने आक्रोश को प्रकट कर सरकार पर अपनी व्यतिरेकता प्रकट की। अगले अंक में इसी विषय पर और कुछ अंशों को जानेंगे। धन्यवाद।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.
For more videos, please subscribe to this channel Positive Atheism and activate the bell icon.